नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 11 दिसंबर 2022 के डेली न्यूज़ एनालिसिस और साइंस एंड टेक के एनालिसिस में स्वागत है। बहुत ज़्यादा देखिए आज न्यूज़ है नहीं, संडे को बहुत ज़्यादा न्यूज़ नहीं है। कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ शॉर्टलिस्ट की है आपके लिए, जैसे सुखविंदर सिंह सुक्खू बनेंगे हिमाचल प्रदेश के next chief minister. Congress party जीती हिमाचल प्रदेश में, तो उनके बिहाफ पे चीफ मिनिस्टर बनने वाले, आपको पता ही है। मतलब कांग्रेस पार्टी जीती ये पता है, सुखविंदर सुक्खू बनेंगे आपके सीएम। एनएचआरसी चीफ ने भोपाल गैस ट्रेजेडी से रिलेटेड कुछ यहाँ पे स्टेटमेंट्स दिए हैं। अभी भी जो भोपाल गैस वाला यूनियन कार्बाइड का प्लांट था, वहाँ पे बहुत सारा हैजार्डस वेस्ट पड़ा हुआ है, उसको प्रॉपर तरीके से डिस्पोज ऑफ नहीं किया गया है and this is a violation of human rights, ऐसा कुछ कह रहे हैं एनएचआरसी चीफ। फिर एज ऑफ कंसेंट को री एग्जामिन करने की बात बोली है chief justice of India D Y Chandrachud साहब ने सरकार से। क्या वुमेन के साथ मेन में भी आयरन डेफिशिएंसी देखने को मिल रही है, एनीमिया देखने को मिल रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। हॉर्नबिल फेस्टिवल में हमारा लोगो रिलीज किया गया है जी ट्वेंटी का, इसको देखेंगे। और टीबी को कैसे एलिमिनेट किया जा सकता है निक्षय मित्रा के थ्रू, इसके बारे में बात करेंगे। एक दो साइंस से रिलेटेड न्यूज है, वो भी मैं आपके साथ देख लूंगा। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, have your heart in the mouth. Have your heart in the mouth मतलब आप बहुत ज्यादा एक्सट्रीमली नर्वस फील कर रहे हो, बिल्कुल भी कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे हो। ओके, जैसे आप बिल्कुल रिलैक्स नहीं हो, किसी पर्टिकुलर चीज के आउटकम को लेकर टेंशन में हो, तो having your heart in the mouth, आपको नहीं पता है क्या होने वाला है, बहुत ज्यादा नर्वस हो, कुछ गलत काम कर दिया है, ठीक है ना, तो इस प्रकार की चीजों को आप बोलते हो have your heart in the mouth. आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपसे जुड़ने की कोशिश करता हूँ, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे लेक्चर की पीडीएफ और नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएगी। GS paper two state legislature, पहली news Sukhvinder Singh Sukhu is Himachal Pradesh chief minister. ये यहाँ पे इनकी फोटो नजर आ रही है बीच में। तो 40 सीटें जीती हैं अड़सठ मेंबर की हिमाचल प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली में कांग्रेस पार्टी ने, और 10 दिसंबर को 2022 को सुखविंदर सिंह सुक्खू का नाम चीफ मिनिस्टर की पोस्ट पे के लिए नॉमिनेट किया है कांग्रेस पार्टी की हाईकमांड ने। डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर होंगे हिमाचल प्रदेश के मुकेश अग्निहोत्री साहब। अभी की जो हिमाचल प्रदेश की असेंबली है जिसमें बीजेपी पार्टी थी, इसमें लीडर ऑफ द अपोजिशन थे मुकेश अग्निहोत्री साहब। सबको लग रहा था शायद यही चीफ मिनिस्टर के नॉमिनी बनेंगे, लेकिन हेक्टिक डिलिबरेशन हुए और फाइनली मिस्टर सुखविंदर सिंह सुक्खू, जो कि करंटली पार्टी के कैंपेन कमेटी के चीफ है, फॉर्मर हिमाचल प्रदेश कांग्रेस कमेटी के स्टेट प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं और नदाओ नाम की हिमाचल प्रदेश की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के एमएलए हैं, वो यहां पे अब चीफ मिनिस्टर बनेंगे। ठीक है, तो जितने भी कांग्रेस के पार्टी लीडर्स हैं वो हिमाचल प्रदेश के गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर से मिले और उन्होंने बोला कि हम सरकार बनाना चाहते हैं। स्वेयरिंग इन सेरेमनी 11 दिसंबर को होगा। ठीक है ना भाई, तो ये सब चीजें, 40 सीटें यहाँ पे जीती हैं कांग्रेस पार्टी ने, 25 सीटें जीती हैं बीजेपी ने, तो बची तीन, तीन सीटें जीती हैं इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ने।
चीफ मिनिस्टर की बात करिए तो आर्टिकल एक ऑफ़ द संविधान के अंदर चीफ मिनिस्टर की बात की गई है। जो भी पॉलिटिकल पार्टी के मेजॉरिटी आप कह लो सीटें हैं, उसी पॉलिटिकल पार्टी के हेड्स यहाँ पे नॉमिनेट करते हैं कि भाई कौन चीफ मिनिस्टर, मतलब उस पॉलिटिकल पार्टी के जो सबसे दिग्गज नेता होगा उस स्टेट में वही चीफ मिनिस्टर बनेगा। चीफ मिनिस्टर के पास रियल एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी होती है, गवर्नर के पास नॉमिनल एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी होती है, ठीक है भाई। लेकिन गवर्नर की कुछ डिस्क्रिशनरी पावर्स के चलते चीफ मिनिस्टर की अथॉरिटी थोड़ी लूज पड़ जाती है। यह फिनोमिना वेस्ट बंगाल और केरला में और तमिलनाडु में हमें देखने को मिला है। अब चूँकि कांग्रेस सरकार बन गई हिमाचल प्रदेश के अंदर, तो हो सकता है इस प्रकार की चीजें वहाँ पे भी देखने को मिले, कह नहीं सकते। चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट कौन करता है? गवर्नर। बट गवर्नर अपने मन मुताबिक किसी को भी अपॉइंट नहीं कर सकता है। जो पॉलिटिकल पार्टी मेजोरिटी वोट लेके आई है उसी का चीफ मिनिस्टर बनेगा, उसी को चीफ मिनिस्टर बनाना पड़ेगा। और चीफ मिनिस्टर जिस मिनिस्टर को नॉमिनेट करेगा, ओवरऑल मिनिस्टर बनने के लिए गवर्नर उसी को बनाएगा। हालाँकि इस बात को लेकर रिसेंटली बहस हुई थी जब केरला के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान ने यह बोल दिया था कि चूँकि ओवरऑल इस पर्टिकुलर मिनिस्टर ने मेरे अगेंस्ट बात कही है तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में इससे बोलता हूँ रिजाइन करो। हालाँकि रिजाइन हुआ नहीं था, कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करने वाली बातें कर रहे हैं आरिफ मोहम्मद खान साहब, इस प्रकार के इल्जाम उनके ऊपर लगाए गए थे। वो बीजेपी वर्सेस सीपीआई वाली जो डिबेट है केरला में वो सब शुरू हो गई थी। चीफ मिनिस्टर के बारे में आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो ये वही पॉइंट्स हैं जो कि मैंने अपनी लक्ष्मीकांत की वीडियो में ऑलरेडी आपको पढ़ा रखे हैं। मैं अलग से आपको बताऊँगा नहीं, पीपीटी अवेलेबल है, देख लीजिए। लक्ष्मीकांत की सीरीज देखिए, पॉलिटी से रिलेटेड एक एक पॉइंट बहुत डिटेल में मैंने कवर करके रखा है, कुछ भी नहीं छूटा है। अगली वीडियो, अगले टॉपिक पे आते हैं, जीएस पेपर टू। अब आपको पता है कि 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को मिथाइल आइसोसाइनाइड नाम की जो गैस थी वो लीक हो गई थी यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री भोपाल में। हजारों की तादाद में लोग मर गए थे। एक तो लोग सो रहे थे तो उनको पता भी नहीं चला, एक तो दिन होता तो कम से कम वो भागते बचते उनको समझ में आता। जब तक उनकी नींद खुली, खांसने लगे, तब तक गैस उनको चारों तरफ से घेर चुकी थी, बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो गई। तो वो एक जो बुरा दिन था वो तो हमको याद ही है। आज भी ये जहाँ पे कांड हुआ था, भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी उन्नीस सौ चौरासी में, टन्स ऑफ हजार्डस वेस्ट वहाँ पे पड़ा हुआ है, उसको डिस्पोज ऑफ नहीं किया जा रहा है। उसकी वजह से ग्राउंड वाटर और सॉइल कंटेमिनेशन आज भी हो रहा है। And this is basically a direct abuse of the right of health of survivors and locals, ऐसा बोला है नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरपर्सन जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा साहब ने। नई दिल्ली में एक ह्यूमन राइट्स डे का इवेंट ये एड्रेस कर रहे थे, ठीक है ना, इसको होस्ट किया गया था एनएचआरसी के द्वारा। उसमें बोला कि भाई ग्लोबलाइजेशन का एक आउटफॉल, एक आउटकम ये है कि वेल्थ का कंसंट्रेशन कुछ ट्रांसनेशनल कंपनीज के हाथ में रह गया है और वो ट्रांसनेशनल कंपनीज कुछ कंट्रीज में कंसंट्रेटेड है, जैसे कि यूएसए हो गया, वेस्टर्न कंट्रीज जैसे कि यूरोप हो गया, अब तो चाइना इंडिया भी उनमें नंबर आ रहा है। इस प्रकार की कंपनियाँ ओवरऑल इन्वायरमेंट को बुरी तरीके से पॉल्यूट करती हैं और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को you know skip कर देती हैं। तो इसी कंटेक्स्ट में देखा जाए तो ये जो उन्नीस सौ चौरासी का डिजास्टर था इंडिया के अंदर, this is one of the world's worst industrial disaster. इसमें जो उस समय पे मल्टीनेशनल कंपनी इन्वॉल्व थी यूनियन कार्बाइड, इसको अब डाउ केमिकल्स नाम की कंपनी ने खरीद लिया है। तो यूनियन कार्बाइड को पूरी दुनिया में क्रिटिसिज्म फेल करना पड़ा। तीन हजार से ज्यादा लोग मर गए यहाँ पे। तीन सौ छत्तीस टन हजार्डस वेस्ट अभी भी ये यूनियन कार्बाइड वाले प्लांट भोपाल में पड़ा हुआ है। अब प्रॉपर्टी की ओनरशिप किसी और के पास चली गई। अब ओनरशिप किस प्रकार से चेंज हुई है ये समझते हैं। देखिए, यूसीआईएल नाम की जो फैक्ट्री थी जहां पे ये कांड हुआ था, इसको ओन करता था Union Carbide Corporation of the United States. उस समय पे इंडिया के जो बैंक थे और इंडियन पब्लिक की जो होल्डिंग थी इस पर्टिकुलर आप कह लो प्लांट में, वो थी 49.1%। मतलब मेनली अब देखिए, ये एक ऐसा जमाना था जिस जमाने में बाहर की कैपिटल इन्वेस्टमेंट इंडिया के अंदर इतनी आसानी से नहीं आ पाती थी। आप याद करिए 1991 में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन की बात आई। ये बात है उन्नीस सौ चौरासी की। तो उन्नीस सौ चौरासी में प्राइवेट कैपिटल का इंडिया के अंदर कंपनी वगैरह स्टैब्लिश कर पाना बहुत मुश्किल था। तो ये जो पर्टिकुलर कंपनी थी इसके 50% से ज्यादा स्टेक जरूर आप कह लो एक फॉरेन यूएस कंपनी के हाथ में थे, यूनियन कार्बाइड कॉर्पोरेशन के हाथ में, बट बाकी 49% states Indian government control banks के पास, इंडियन पब्लिक के पास थे। ठीक है, 1989 में अपने लिटिगेशन को रिजॉल्व करने के लिए ये जो यूनियन कार्बाइड कॉर्पोरेशन नाम की कंपनी थी यूएस की, इसने 470 मिलियन डॉलर्स का कंपनसेशन दिया, जो कि 2020 में 871 मिलियन डॉलर्स के इक्विवेलेंट था। लिटिगेशन को स्टेम करने के लिए, रोकने के लिए, अपने खिलाफ खत्म करने के लिए। फिर यूनियन कार्बाइड कॉर्पोरेशन के मालिक को भी यह पता चल गया था कि भाई ओवरऑल इस कंपनी की ओनरशिप खतरनाक होने वाली है, इसलिए 1994 में यूनियन कार्बाइड कॉर्पोरेशन ने यूसीआईएल में जो अपना स्टेक था वो एवरेडी इंडस्ट्री इंडिया लिमिटेड नाम की कंपनी को बेच दिया। और ये Eveready India Industries India Limited बाद में मिल गई मैकलॉयड रसल इंडिया लिमिटेड के साथ। अब ओवरऑल ये जो एवरेडी नाम की कंपनी थी ये 1998 तक तो सफाई करवा रही थी, ये जो भोपाल का जो गैस ट्रेजेडी हुई थी वहां पे। उसके बाद इसने अपनी 99 इयर्स की लीज को टर्मिनेट किया और इस कंपनी का कंट्रोल दे दिया मध्य प्रदेश की राज्य सरकार को। और फाइनली अगर आप देखो तो यूएस में यूनियन कार्बाइड कॉर्पोरेशन नाम की जो कंपनी थी ना, वो 2001 में डाउ केमिकल कंपनी ने खरीद ली। अभी कुछ साल पहले की बात है, डाउ केमिकल कंपनी के लीडर से ये पूछा गया, उसके मालिक से, उसके सीईओ चेयरमैन से पूछा गया कि भाई भोपाल गैस कांड के लिए आप कैसे रिस्पॉन्सिबल हो, तो उसने बड़ा ही आप कह लो इररिस्पॉन्सिबल सा जवाब दिया कि देखिए अब हमसे तो पैसा पूरी जिंदगी लोग मांगते रहेंगे तो क्या हम पैसा ही बांटते रहेंगे।
और कहीं ना कहीं ओनरशिप भी बहुत बदल गई है। यूसीसी 1984 में था, उसको 2001 में डाउ केमिकल्स कंपनी ने खरीद लिया। आज की डेट में डाउ केमिकल्स कंपनी को हम रिस्पॉन्सिबल ठहराएँगे तो वो तो अपने हाथ धो ही लेंगे, वो तो ये बोल ही देंगे ना कि भाई सारा लिटिगेशन पूरा हो चुका है, हम यहाँ पे कंपनसेशन दे चुके हैं। और मैं आपको बता दूँ, इस पर्टिकुलर केस में यूएस की बहुत सारी कोर्ट्स में सिविल और क्रिमिनल केसेस फाइल किए गए हैं यूनियन कार्बाइड कॉर्पोरेशन के अगेंस्ट और वैरन एंडरसन जो कि उस समय पे यूसीसी के सीईओ थे उनके अगेंस्ट। और यूएस की कोर्ट ने कई बार इस पर्टिकुलर मैटर को डिसमिस कर दिया। उन्होंने बोला कि अगर आपको कुछ करना है तो इंडियन कोर्ट में जाइए। इनफैक्ट सिविल और क्रिमिनल केसेस इंडिया की भोपाल की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी फाइल किए गए हैं यूसीसी के अगेंस्ट, यूसीआईएल के अगेंस्ट, एंडरसन के अगेंस्ट, लेकिन किसी भी प्रकार की लायबिलिटी को अब इन फॉरेन एंटिटीज से लेने में मना कर दिया। ये फॉरेन एंटिटीज कह रही हैं कि भाई हम ऑलरेडी कंपनसेशन दे चुके हैं 470 मिलियन डॉलर का, जो कि 2020 में 871 मिलियन डॉलर के है, हमारी सारी लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म हो चुकी है। जून 2010 में 1984 के यूसीआईएल एम्प्लॉयज जो कि 7 इंडियन नेशनल्स थे, उनको भाई यहाँ पे सजा सुनाई गई 2 साल तक की। इंडिया के लॉ में 2 साल की मैक्सिमम सजा थी और 2000 डॉलर का उनके ऊपर फाइन लगाया गया। हालाँकि सजा सुनाने के कुछ दिन बाद उनको बेल भी मिल गई। तो कहीं ना कहीं जो भोपाल गैस कांड था इसको अभी याद किया अरुण मिश्रा साहब ने, जो कि एनएचआरसी के चेयरपर्सन है, वहां पे भाषण देते हुए। तो एक हल्की फुल्की हमने हिस्ट्री भी देख ली कि किस प्रकार से यूसीआईएल नाम की कंपनी जो कि यूसीसी के कंट्रोल में थी, आज की डेट में वो डाउ केमिकल्स के कंट्रोल में है, कैसे उसकी ओनरशिप यहाँ पे बदली, किस प्रकार से हैजार्डस डिस्पोजल का काम चला, कौन यहाँ पे अकाउंटेबल है कौन नहीं है। कहीं ना कहीं सरकार की भी गलती है। सरकार को उस समय पे प्रोएक्टिव होके एक बढ़िया लिटिगेशन के लिए अप्लाई करना चाहिए। एक बार, पहली बार में जो लिटिगेशन अमाउंट आप क्लेम करते हो ना, वही फाइनल होता है। एक बार लिटिगेशन अमाउंट क्लेम करने के बाद फिर आप कई सालों तक बोलते रहो कि और कंपनसेशन दो, तो कोई भी कंपनी लीगली देती नहीं। अब तो यूएस कोर्ट्स भी इंडिया की रिक्वेस्ट को एंटरटेन ज्यादा कर नहीं रहे। थोड़ा एनएचआरसी के बारे में बात कर लेते हैं। इंडिपेंडेंट स्टैट्यूटरी बॉडी है, 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को इसको बनाया गया under the provisions of protection of human right act 1993, 2006 में इसको अमेंड भी किया गया। सिल्वर जुबली बनाई एनएचआरसी ने 12 अक्टूबर 2018 को हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में। वॉच डॉग है ये ह्यूमन राइट्स का कंट्री के अंदर, rights related to life, liberty, equality and dignity of the individual, जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी करता है और इंटरनेशनल कोवेनेंट्स गारंटी करते हैं, इंडिया की कोर्ट्स में एनफोर्सेबल है, इनको ग्राउंड लेवल पे एनफोर्स कराना ये माने जाए, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी एनएचआरसी के ऊपर आता है। एनएचआरसी को स्टैब्लिश किया गया in conformity with the Paris principles. ये पेरिस प्रिंसिपल्स अडॉप्ट किए गए थे अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में और general assembly of the United Nations ने 20 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को इन पेरिस प्रिंसिपल्स को एंडोर्स भी किया था और इन्हीं पेरिस प्रिंसिपल्स को मानते हुए इंडिया ने एनएचआरसी को स्टैब्लिश किया। ठीक है भाई, अगले पे आ जाते हैं GS paper 2, judiciary issues with the children. Parliament must examine issue of age of consent Chief justice of India Chandrachud साहब बोल रहे हैं। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहे हैं। In my time as a जज I have observed that this category of case poses difficult question for जजेस across spectrum. There is a growing concern surrounding this issue which must be considered by the legislature. क्या बोल रहे हैं देखिए, POCSO protection of children from sexual offences act ये आया 2012 में, और इस पर्टिकुलर एक्ट ने जो एज ऑफ कंसेंट रखी वो रखी 18 साल। इसका क्या मतलब है मैं बता दूं, पॉक्सो के आने से पहले एज ऑफ कंसेंट 16 साल थी। 1940 से लेकर 2012 तक एज ऑफ कंसेंट 16 साल थी। 2012 के बाद पॉक्सो आने से एज ऑफ कंसेंट हो गई 18 साल। आप बोलोगे सर ये बार बार आप एज ऑफ कंसेंट बोल रहे हो, ये होती क्या है? तो किसी लड़की के साथ कोई लड़का लड़की यहाँ पे एक रोमांटिक रिलेशनशिप के अंदर सेक्सुअल रिलेशन स्थापित करते हैं, तो उस कंटेक्स्ट में अपनी कंसेंट देने के लिए वो लड़की एलिजिबल तब होगी जब वो कम से कम 18 साल की है, जिसको आप बोलते हो एज ऑफ कंसेंट। 2012 से पहले ये लिमिट 16 साल तक थी। तो अगर 16 साल की लड़की हो गई है तो वो कंसेंट दे सकती है एक म्यूचुअल सेक्सुअल रिलेशन के लिए। लेकिन 2012 में पॉक्सो एक्ट आने के बाद जब तक लड़की 18 साल की नहीं हुई है तब तक वो लड़की एलिजिबल ही नहीं है अपने साथ सेक्सुअल रिलेशन के कंसेंट देने के लिए। अब इससे होता क्या है, इससे बहुत प्रकार के केसेस देखिए जुडिशरी में उभरते हैं। कई बार क्या होता है कि 16-17 साल की लड़की और 16-17 साल का लड़का है, रोमांटिक रिलेशनशिप में इन्वॉल्व होते हैं और सेक्सुअल रिलेशन स्टैब्लिश करते हैं। ये आज की डेट में बहुत नॉर्मल हो गया है, इंडिया में वेस्टर्नाइजेशन का कल्चर है। एक तो ये केस हो गया जहां पे दो माइनर्स आपस में सेक्सुअल रिलेशन स्टैब्लिश कर रहे हैं। एक केस यहां पे तब होता है जब लड़की 18 साल से कम की है और जो लड़का है वो 18 साल से ज्यादा का है, मान लो 21-22 साल या 25 साल का है। तो ऐसे केसेस में होता यह है कि भाई सेक्सुअल रिलेशन स्टैब्लिश हो जाते हैं, बाद में, बाद में टेक्निकली लड़की के जो घर वाले होते हैं वो कोर्ट में पहुंच जाते हैं और कोर्ट में पहुंच के बोलते हैं कि मेरी लड़की का बलात्कार हुआ है, रेप हुआ है। अब उस कंटेक्स्ट में जजेस के सामने एक इशू उठ जाता है। एक इशू तो तब उठा, मान लो आप लड़की 17 साल की है, 18 साल की नहीं हुई है, मतलब वो कंसेंट देने के लिए एलिजिबल नहीं है, और उसका जिस लड़के के साथ अफेयर चल रहा था, जिसके साथ उसने सेक्सुअल रिलेशन स्थापित किए, शादी करनी है, जो भी करना है, वो आदमी 23 साल का या लड़का 23 साल का। अब 17 साल की लड़की है, 23 साल का लड़का है, सेक्सुअल रिलेशन स्थापित हुए, लड़की के घर वाले जाके कोर्ट में बोल रहे हैं कि लड़के ने लड़की का रेप किया है। लड़की कोर्ट में खड़े होकर बोल रही है कि नहीं भाई मेरा रेप नहीं हुआ है, मैं तो रोमांटिक रिलेशनशिप में इन्वॉल्व थी, इसी से शादी करूंगी, तो ये दोषी नहीं है। अब इस केस में कोर्ट क्या करेगा? तो यहां पे लड़का 23 साल का है, तो एक बार के लिए लड़के को इल्जाम डाला जा सकता है कि भाई तुम तो ओवरऑल पूरी तरीके से बालिग थे, मैच्योर थे, तुम्हें पता है कि पॉक्सो जैसा कानून है, तुम्हें पता है कि 18 साल से कम की लड़की से शादी नहीं की जा सकती, अगर आप उसके साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप स्थापित कर रहे हैं तो यह रेप की कैटेगरी में आता है।
तो 18 साल से ज्यादा का लड़का, एक मैच्योर लड़का है, 22, 23, 24, 25 साल का, तो उसको तो भाई देखो यहाँ पे कन्विक्ट कर दिया जाएगा, क्योंकि उसने यहाँ पे 17 साल की लड़की के साथ, अब जज के ऊपर डिपेंड करता है, बहुत सारे जजेस कन्विक्ट करते हैं रेप के चार्जेस से, बहुत सारे नहीं करते हैं। जजेस के सामने प्रॉब्लम तब आती है जब लड़की भी 18 साल से कम की है और लड़का भी 18 साल से कम का है। उस केस में लड़का भी माइनर है, लड़की भी माइनर है, दोनों ने सेक्सुअल रिलेशनशिप स्थापित किए, लड़की के घर वालों ने रेप का इल्जाम लगा दिया लड़के के ऊपर, लड़के के घर वाले बोल रहे हैं खुद ही माइनर है। तो ऐसे केसेस में बहुत बार जजेस लड़की की ये बोल देने भर से कि हम रोमांटिक रिलेशनशिप में इन्वॉल्व थे, लड़के को सजा नहीं सुनाते हैं। और ज्यादातर केसेस में ऐसा बोलने को मिल रहा है। यहाँ पे कुछ स्टैटिस्टिक्स भी दिए हुए हैं, देखिए क्या लिखा हुआ है। The evidence presented before the stakeholders included a study conducted by Enfold Proactive Health Trust Bengaluru, which found that 93.8% of the romantic cases tried under POCSO ended in acquittal after consuming a medium time of 1.4 to 2.3 years after the filing of FIR. मतलब कि पॉक्सो के अंदर जितने भी रेप के चार्जेस इन्वॉल्व हुए, अब उसमें जो रोमांटिक केसेस वाले केस थे, रोमांटिक केसेस कौन से होंगे? या तो लड़की की साइड ने बोल दिया कि भाई लड़का लड़की का चक्कर चल रहा था, चक्कर मतलब रोमांटिक रिलेशनशिप, थोड़ा उसको एग्रेसिव मतलब वैसे मत लीजिएगा, मतलब गलत सेंस में। लड़के के घर वाले बोल रहे हैं कि नहीं भाई रोमांटिक रिलेशनशिप इन्वॉल्व थी, या कोई वकील आके बीच में बोल रहा है, किसी साथ के दोस्त वाले ने बोल दिया, तो यहाँ पे रेप के चार्जेस लगे। लेकिन चार्जेस को जब कोर्ट में मिलॉर्ड मिलॉर्ड हुआ तो पता चला कि हाँ भाई लड़का लड़की का एक पोटेंशियल रोमांटिक इन्वॉल्वमेंट हो सकता है। तो ऐसे केसेस में जितने भी ऐसे चार्जेस में रोमांटिक रिलेशनशिप इन्वॉल्व थी, 93.8% केसेस में कन्विक्शन नहीं हुआ, रेप के चार्जेस प्रूव नहीं हुए, क्योंकि ज्यादातर केसेस में लड़की ने कोर्ट में खड़े होकर यह बोल दिया कि मैं रोमांटिकली इन्वॉल्व थी, मैंने सेक्सुअल रिलेशंस अपनी कंसेंट के साथ बनाए हैं। तो इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखो तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया केंद्र की सरकार से, लेजिस्लेचर से बोल रहे हैं कि भाई एज ऑफ कंसेंट को बदलने की जरूरत है। जी हाँ, एज ऑफ कंसेंट को आप 18 साल ना करके थोड़ा कम करिए, क्योंकि आज की डेट में वेस्टर्नाइजेशन का माहौल है, टीनेजर्स फिजिकली बहुत एक्टिव हैं, तो उस केसेस में ऐसे केसेस आगे भी आने को देखने को मिल सकते हैं जहां पे एक माइनर लड़का या माइनर लड़की या फिर एक माइनर लड़की थोड़े आप कह लो मैच्योर आदमी के साथ रिलेशन बना रही है, अपनी मर्जी से, मन मर्जी से रिलेशन बना रही है, तो ऐसे केसेस को आप रेप नहीं बोल सकते। क्योंकि 17 साल की लड़की भी 18-19 साल की लड़की जितने ही ऑलमोस्ट मैच्योर होती है, मैच्योरिटी में कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं होता है। इसलिए यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट किससे बोल रहा है, केंद्र की सरकार से बोल रहा है कि कुछ ऐसा नियम कानून बनाइए जिसमें एज ऑफ कंसेंट को बदला जाए। लेकिन at the same point of time अगर आप एज ऑफ कंसेंट को बदल रहे हो, मान लो आप 18 साल से कम करके 16 साल कर रहे हो एज ऑफ कंसेंट को, तो उस केस में भी 16 से 18 साल की लड़की, भले ही एज ऑफ कंसेंट 16 साल है, अगर 16 से 18 साल की लड़की के अगेंस्ट भी उसकी मर्जी के अगेंस्ट सेक्सुअल रिलेशनशिप स्थापित किया जाएगा, तब पॉक्सो की डेफिनेशन, रेप की सारी डेफिनेशन लग जाएंगी। तो मतलब जहां पे रोमांटिक रिलेशनशिप के अंदर कंसेंशुअल सेक्स हुआ है, केवल वहां पे ही ये एज ऑफ कंसेंट वाला मुद्दा लागू होगा। बाकी जगहों पे जहां पे नॉन कंसेंशुअल सेक्स हुआ है एक माइनर लड़की के साथ, मतलब 18 साल से कम की उम्र की लड़की के साथ, वहां पे ओवरऑल भाई आपको एज ऑफ कंसेंट वाला मतलब फॉर्मूला नहीं लगेगा, रेप के चार्जेस ही लगेंगे अगर नॉन कंसेंशुअल है। लेकिन अगर रोमांटिक रिलेशनशिप में म्यूचुअल कंसेंट के साथ चीजें हो रही हैं और लड़का भी माइनर है, तो वहां पे एज ऑफ कंसेंट तो देखो आपको बदलनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बोली गई। अब जुडिशरी ने तो लेजिस्लेचर से, मतलब केंद्र की सरकार से बोल दिया कि आप इसको बदलो, सरकार बदलेगी कि नहीं बदलेगी वो एक अलग बात है। एविडेंस ये निकल के आ रहा है कि पॉक्सो एक्ट का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं बहुत से पेरेंट्स। माइनर बच्चों के अंदर कंसेंशुअल सेक्स होता है और अस्सी प्रतिशत, अस्सी दशमलव दो प्रतिशत केसेस में देखा गया है कि लड़की के घर वाले जाके रेप चार्जेस लगा देते हैं लड़के के ऊपर। और 87.9% केसेस में देखा गया है कि जब कोर्ट में मिलॉर्ड मिलॉर्ड हो रहा होता है तो लड़की आके लड़के के फेवर में बोल देती है कि हाँ मैंने सेक्सुअल रिलेशंस रोमांटिक रिलेशनशिप के अंदर बनाए थे, किसी भी प्रकार की जोर जबरदस्ती नहीं हुई थी। 2018 में एक स्टडी कंडक्ट की गई थी centre for the child and the law at national law school of India university में, जहां पे यह बोला गया कि आंध्र प्रदेश में रोमांटिक केसेस पॉक्सो वाले 21.2% थे, आसाम में 15.6, दिल्ली में 21.5, कर्नाटका की तीन डिस्ट्रिक्ट्स में 21.8 और महाराष्ट्र में 20.5। तो बेसिकली रिकमेंडेशन यहां पे ये है as per a report released by Enfold Proactive Health Trust कि भैया 16 से 18 साल में एज ऑफ कंसेंट का मुद्दा नहीं आना चाहिए, एज ऑफ कंसेंट को 18 से कम करके 16 किया जाना चाहिए। लेकिन at the same point of time 16 से 18 साल की किसी एक लड़की के साथ नॉन कंसेंशुअल सेक्स होता है तो वो पॉक्सो की रेप डेफिनेशन में आ जाएगा। तो ये थी आज की इंपॉर्टेंट न्यूज। अब आ जाते हैं भैया साइंस के टॉपिक पे। तो साइंस में lending a helping hand to eliminate TB as Nikshay Mitra. देखिए भैया, ट्यूबरकुलोसिस और अंडर न्यूट्रिशन का यहाँ पे एक रिश्ता है, ऐसा पब्लिक हेल्थ का एक्सपीरियंस बताता है। जी हाँ, जो बंदा अंडर न्यूरिश्ड है उसको टीबी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कई बार क्या होता है कि टीबी आपके बॉडी के अंदर एक डिप्लीटेड फॉर्म में होता है। अगर आपको बॉडी को पूरी तरीके से पोषण नहीं मिला, न्यूट्रिशन नहीं मिला, तो न्यूट्रिएंट रिजर्व्स डिप्लीट होंगे, आपका अंडर न्यूट्रिशन एग्रवेट होगा और इससे टीबी एग्रवेट हो सकता है। समझ गए ना बात को? तो टीबी पेशेंट्स को अगर आप ऑप्टिमम न्यूट्रिशनल सपोर्ट देते हो तो टीबी पेशेंट्स का वेट बढ़ेगा, थेरेपी को ज़्यादा अधेर करेंगे, उनकी muscle strength, quality of life, robust recovery, mortality, ये सब में इंप्रूवमेंट आएगा। तो टीबी इन्फेक्टेड इंडिविजुअल है या इन्फेक्ट होने वाला है या इन्फेक्टेड था, ठीक हो गया, फिर से टीबी का रिलैप्स ना हो, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि प्रॉपर न्यूट्रिशन मिलना चाहिए एक इंडिविजुअल को, और खासकर टीबी पेशेंट्स के अंदर तो न्यूट्रिशनल इंप्रूवमेंट किसी भी हॉल में होना चाहिए। इसके लिए यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने निक्षय पोषण योजना नाम की स्कीम शुरू की थी 2018 में as a part of NTEP, national TB elimination programme. इसके अंदर जो टीबी पेशेंट्स ट्रीटमेंट ले रहे हैं उनको प्रति महीना पाँच सौ रुपए का कैश बेनिफिट ट्रांसफर दिया जाएगा। ठीक है, पूरे देश में large scale country wide health programme चलाए जा रहे हैं स्मॉल पॉक्स और पोलियो इरेडिकेशन के लिए, और इस प्रकार के प्रोग्राम्स तभी सक्सेसफुल होते हैं जब जन भागीदारी हो, जब पीपल्स पार्टिसिपेशन हो। कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, उसी से आपके अंदर अवेयरनेस आती है, आपका बिहेवियरल चेंज होता है, आप मिथ्स को हटा पाते हो, आप लोगों के पास हेल्थ सर्विसेज पहुंचा पाते हो। ठीक है, इन हेल्थ प्रोग्राम्स की सक्सेस के लिए जरूरी है कि मल्टी सेक्टोरल अप्रोच को इन्वॉल्व किया जाए, कम्युनिटी और इंस्टीट्यूशनल लेवल पे कंसोलिडेशन, कॉम्प्रिहेंसिव कोऑपरेशन हो, और यही चीज टीबी एलिमिनेशन के लिए भी इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री जी का जो टीबी मुक्त भारत अभियान है, ये जन भागीदारी, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन के बिना सक्सेसफुल नहीं हो सकता। इसीलिए निक्षय मित्रा का कंसेप्ट लाया गया। निक्षय मित्रा वो वॉलंटियर्स होते हैं जो कि इंडिविजुअल्स भी हो सकते हैं, एनजीओ भी हो सकते हैं, कॉर्पोरेट सोसाइटी भी हो सकते हैं, कॉर्पोरेट्स भी हो सकते हैं, इवन पॉलिटिकल पार्टीज भी हो सकती हैं। अगर आप किसी भी फॉर्म में टीबी पेशेंट की मदद कर रहे हो तो आप क्या कहलाओगे? निक्षय मित्रा कहलाओगे। ये निक्षय मित्रा टीबी पेशेंट्स के अंदर अवेयरनेस ला सकते हैं न्यूट्रिशन को, उनको डायरेक्ट न्यूट्रिशन का सपोर्ट दे सकते हैं। मान लीजिए आप करोड़ों के मालिक हो, आपने थोड़ा पैसा ओवरऑल टीबी पेशेंट्स की फूड न्यूट्रिशन में डोनेट वगैरह कर दिया, तो अगर डोनेट करिएगा भी तो बहुत सोच समझ के डोनेट करिएगा, इस बात को इंश्योर करिएगा कि आपका हार्ड अर्न मनी सच में किसी जरूरतमंद के पास पहुंचे, ना कि कुछ फर्जी लोगों के पास, ठीक है ना। फिर ये निक्षय मित्रा न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स प्रोवाइड करा सकते हैं, एडिशनल इन्वेस्टिगेशन, वोकेशनल सपोर्ट दे सकते हैं टीबी पेशेंट को। अगर आप देखो तो जब ये स्कीम लॉन्च हुई थी ना निक्षय मित्रा की, उसके बाद से अब तक, मतलब उस स्कीम के लॉन्च होने के तीन महीने के अंदर बावन हजार निक्षय मित्रा अपने आप को एनरोल करा चुके थे। टीबी ग्रस्त पेशेंट को अगर आप मदद प्रोवाइड कराते हो, उसकी ऑप्टिमम हेल्थ को इंश्योर करते हो, तो वो अपने घर वालों के लिए पोटेंशियल वेज अर्नर है। तो भाई humanitarian support in TB patients को बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इनके जाने से इनके घर वालों का ध्यान रखने वाला कोई भी नहीं बचता, हमारा ह्यूमन रिसोर्स का इंपॉर्टेंट नुकसान होता है, और टीबी जैसी बीमारी जिसको हम कहीं ना कहीं प्रिवेंट कर सकते हैं, ये फैलती है। तो ज़रूरी है कि निक्षय मित्रा ग्राउंड लेवल पर अपना रोल प्ले करें।
फिर भाई क्या इंडिया में मेन के अंदर भी आयरन डेफिशिएंसी देखने को मिली है? देखिए एडोलेसेंट बॉयज गर्ल्स में एनीमिया देखने को मिलता है, वुमेन में एनीमिया देखने को मिलता है, ठीक है। लेकिन कभी इस बात के ऊपर ध्यान नहीं दिया गया कि क्या मेन के अंदर, आदमियों, एडल्ट्स मेल के ऊपर भी एनीमिया देखने को मिलता है। 2019 में द लैंसेट ग्लोबल हेल्थ में एक पेपर छपा जिसने यह बताया कि इंडिया के अंदर 15 से चौवन ईयर्स की तादाद में जो भी मेन है उसमें 23.2% लोगों के खून में आयरन की कमी है, मतलब वो एनीमिक है। समझ गए बात को? और ये रिजल्ट्स हमें कब पता चले? जनवरी 2015 से लेकर दिसंबर 2016 के बीच में एक लाख छह हजार मेन के ऊपर कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट कराए गए एन एफ एच एस फोर के अंदर, और उससे यह पता चला कि भैया 23.2% मेन भी यहाँ पे एनीमिक निकल रहे हैं। मेन कब एनीमिक होंगे? जब उनका हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन खून में 13 ग्राम पर डेसीलीटर से कम निकल गया है, ठीक है। और खास बात दोस्तों ये है कि एनीमिया की मेन वजह वुमेन के अंदर होती है आयरन डेफिशिएंसी, लेकिन एनीमिया के और भी कारण हो सकते हैं, ठीक है ना। जब वुमेन के अंदर एनीमिया है तो आप डिफॉल्ट मोड में बोलते हो कि यार आयरन की कमी है वुमेन के खून में, इसलिए उसको एनीमिया है। लेकिन सिर्फ आयरन की कमी से एनीमिया नहीं होता है, फॉलेट, विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन ए की कमी से भी एनीमिया होता है। आप समझिए, एक वुमेन के एनीमिक होने के चांसेस बहुत ज्यादा क्यों होते हैं? क्योंकि वुमेन की मेंस्ट्रुएशन साइकिल होती है। इस मेंस्ट्रुएशन साइकिल में वुमेन हर कुछ टाइम पीरियड में अपना, आप कह लो एक मतलब खून लॉस होता है, ठीक है ना। आपको पता है मेंस्ट्रुएशन साइकिल वुमेन्स की, मुझे आपको बहुत ज्यादा डिटेल में बताने की जरूरत नहीं है, पता हो उनके रिप्रोडक्टिव साइकिल का एक पार्ट है। तो उसके चलते एक वुमेन की बॉडी से ब्लड लॉस होता है। तो चूंकि ब्लड लॉस हो रहा है तो आयरन की कमी हो जाती है वुमेन के खून में, तो उसके चलते वो वुमेन एनीमिक हो जाती है। लेकिन नेचुरली मेन के अंदर ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेन का रेगुलरली ऐसा कोई खून लॉस हो, ब्लड लॉस हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये डिफॉल्ट मोड में समझ लेना कि मेन के अंदर एनीमिया होने की वजह आयरन डेफिशिएंसी है, ये गलत है। तो प्रॉपर तरीके से तो पहले ये पता करना पड़ेगा कि मेन के अंदर अगर एनीमिया हो रहा है तो वो हो क्यों रहा है। मतलब वुमेन के अंदर एनीमिया है तो आयरन डेफिशिएंसी की वजह से होगा, तो आपने आयरन की दवाइयां शुरू शुरू कर दी, लेकिन मेन के अंदर आयरन डेफिशिएंसी की वजह से ही एनीमिया होगा, ये आप डिफॉल्ट मोड में मान के नहीं चल सकते। कुछ भी हो सकता है भाई, एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन की प्रॉब्लम हो सकती है, थैलेसीमिया, सिकल सेल एनीमिया, खैर ये तो थोड़ी सीरियस डिजीज हो गई। नॉर्मल कर केसेस में अभी इस बार के बारे में और हमें जानकारी थीसिस की जरूरत है कि किस पर्टिकुलर डेफिशिएंसी की वजह से इंडिया के अंदर या दुनिया में मेन के अंदर एनीमिया का अकरेंस देखने को मिलता है। ठीक है भाई, तो ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। आगे साइंस, दोज फैसिनेटिंग हॉर्नबिल्स।
भैया इंडिया की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी का जो ऑफिशियल लोगो था उसको रिलीज किया गया। कब रिलीज किया गया? तो नागालैंड में हो रहा था हॉर्नबिल फेस्टिवल, तब रिलीज किया गया। अब जब हॉर्नबिल फेस्टिवल हो रहा है तो एक बर्ड के बारे में जरूर बात होगी, वो है हॉर्नबिल नाम की बर्ड। और ऐसी बहुत प्रकार की बर्ड पाई जाती है इंडिया के अंदर, चाहे वो रेथड हॉर्नबिल हो, चाहे वो ब्राउन हॉर्नबिल हो, चाहे वो रूफस नेक्ड हॉर्नबिल हो, नॉर्थ ईस्ट में पाई जाती हैं। एक oriental pied hornbill Rajaji national park Uttarakhand में पाई जाती है। Himalayan foot hills north east western Ghats में ग्रेट हॉर्नबिल पाई जाती है। ये स्टेट बर्ड है अरुणाचल प्रदेश की, केरला की। ये जो नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया जाता है, ये नागालैंड के आर्ट, कल्चर, क्यूजीन को डिस्प्ले करता है, साथ साथ वहां के इन हॉर्नबिल बर्ड्स को भी डिस्प्ले करता है। बहुत ही जबरदस्त बर्ड्स हैं, बहुत ही सुंदर सी बर्ड्स हैं। आप इस पर्टिकुलर फोटो को देखो, अलग ही प्रकार की चिड़िया नजर आ रही है। हम तो खैर नॉर्थ इंडिया में रहते हैं, मुझे तो यूपी मुंबई कहीं पे भी इस प्रकार की कोई चिड़िया देखने को नहीं मिली, बस टीवी में और एडवर्टीजमेंट्स में ही देखने को मिलती है। मालाबार ग्रे हॉर्नबिल है, इसके भी लाउड इकोज वेस्टर्न घाट्स में अक्सर कर हमें देखने को मिलते हैं। जो इंडियन ग्रे हॉर्नबिल है, ये थार डेजर्ट के आसपास पाई जाती है। चेन्नई के थियोसॉफिकल सोसाइटी गार्डन्स के अर्बन इलाकों में भी कभी-कभी इस प्रकार की कुछ चिड़ियाएं देखने को मिल जाएंगी। ये जो चिड़ियाएं हैं ये ऊंचे पेड़ों पर रहती हैं, ठीक है ना, और ऊंचे पेड़ों में रहती हैं, फ्रूट ईटिंग बर्ड्स हैं ये। और 80 प्रकार के रेन फॉरेस्ट ट्रीज के सीड डिस्पर्सल में इन बर्ड्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ये भी देखा गया है नेचुरल इकोलॉजी में कि कप कैलिक्स नाम के जो व्हाइट सिदार पेड़ हैं ये बहुत तेजी से घट गए जब 90% डिक्लाइन देखने को मिला, क्योंकि जब ये चिड़िया घटती हैं तो वह चिड़िया कप कैलिक्स के सीड्स को डिस्पर्स नहीं करती, और सीड डिस्पर्सल नहीं होगा तो ये पेड़ फिर से नेचुरली रिजुविनेट नहीं होंगे। तो जब इस प्रकार की हॉर्नबिल बर्ड्स घटने लगती हैं तो 90% डिक्लाइन सीड डिस्पर्सल में देखने को मिलता है कप कैलिक्स जैसे व्हाइट सिदार ट्रीज का और भी बहुत प्रकार के ट्रीज का। क्या प्रॉब्लम ये है कि जंगलों में सबसे पहले टॉल ट्रीज, बड़े पेड़ों को काटा जाता है। जब बड़े पेड़ कटेंगे तो जो नेचुरल हैबिटेट था इन हॉर्नबिल्स बर्ड्स का वो यहाँ पे डिस्टर्ब होगा, समझ गए। अच्छा, हॉर्नबिल बर्ड्स का हैबिटेट तेजी से खत्म हो रहा है, लेकिन इनकी आबादी धीरे धीरे घट रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि नॉर्मल कर एक हॉर्नबिल बर्ड की जो लाइफ स्पैन होती है वो 40 साल की होती है, इसलिए धीरे धीरे इनकी आबादी कम हो रही है, लेकिन हमें बहुत तेजी से इन पे ध्यान देने की जरूरत है। अच्छा, ऐसा नहीं है कि हॉर्नबिल बर्ड केवल इंडिया में पाई जाती है। एक हेलमेटेड हॉर्नबिल बर्ड है जो कि सुमात्रा और बोर्नियो में भी देखने को मिलती है, इंडोनेशिया में। ये जो हेलमेटेड हॉर्नबिल है, इसके सर के ऊपर एक हेलमेट टाइप का कास्क निकल आता है। अब प्रॉब्लम यह है कि ये कास्क इंटरनेशनल मार्केट्स में स्मगल होता है। फॉर्चुनेटली इंडिया के अंदर जो हॉर्नबिल बर्ड है उसके सर के ऊपर इस प्रकार का कोई कास्क नहीं, नहीं तो मार मार के लोग उस कास्क को ही बेच डालते।
तो इंडिया एशिया पूरे प्रिकॉशंस हो रहा है कि इस प्रकार के कास्क की इलीगल स्मगलिंग खत्म हो, ठीक है ना। इंडिया में ऑब्वियस सी बात है इस प्रकार की हेलमेटेड हॉर्नबिल नहीं पाई जाती है, ठीक है ना। ओके, ये जो कास्क है इन हेलमेटेड हॉर्नबिल और सुमात्रन बोर्नियो की हॉर्नबिल बर्ड्स का, ये रेड आइवरी इसको बोलते हैं, बहुत महंगे दाम पे इंटरनेशनल मार्केट में बिकता है, बट स्मगल्ड चीज़ है, ठीक है ना। हॉर्नबिल की जो आबादी है वो साउथ इंडिया में ज़्यादा बेटर तरीके से चल रही है। नेचर कंजर्वेशन फाउंडर मैसूरू का बोलना है कि नॉर्मल कर अगर आप evergreen trees, evergreen rain forest से कंपेयर करोगे नॉर्मल फॉरेस्ट को, तो नॉर्मल फॉरेस्ट में उतनी हॉर्नबिल देखने को नहीं मिलती जितनी रेन फॉरेस्ट में देखने को मिलती है। बट ऐसा नहीं है कि ये हॉर्नबिल्स रेन फॉरेस्ट में अडेप्ट नहीं कर सकती, बिल्कुल अडेप्ट कर सकती हैं अगर इनको पीछे से सपोर्ट बेस प्रोवाइड कराया जाए। तो ये था आज का एडिटोरियल दोस्त, एडिटोरियल तो नहीं था, साइंस एंड टेक का डिस्कशन और करंट अफेयर्स का डिस्कशन। आई होप आपको दोस्तों पसंद आया हो। Thank you for watching. Video को लाइक और शेयर।